नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर स्वागत करते हैं। दोस्तों आज के डिस्कस में जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे राज्य सरकार के द्वारा जितने विभागों में वैकेंसी निकाली गई थी, चाहे अपनी बजट घोषणाएं की हो या फिर अन्य प्रक्रिया से जो भर्तियां निकाली गई थी, क्या उसके अनुरूप राज्य सरकार के द्वारा उनको जॉब दिया गया, रोजगार दिया गया, क्या उनको यहाँ पे फाइनली ज्वाइनिंग मिली? तो वो ही बातें हम इस वीडियोस के माध्यम से डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में जो वैकेंसी निकाली गई थी राज्य सरकार के द्वारा और उसके अंदर जो बजट में घोषणाएं की गई थी, या फिर यूँ समझें कि पिछली सरकार के द्वारा जितनी वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई थी, क्या फाइनली उनको यहाँ पे रोजगार मिला या फिर नहीं। दोस्तों ये सभी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने की कोशिश करेंगे। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं आज की न्यूज़पेपर जो कि राजस्थान पत्रिका अजमेर पब्लिकेशन है, इसको मैं रेफरेंस बना के आपके सामने ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे सभी जानकारी हम कोशिश करेंगे कि आपको यहाँ पे समझ पाएँ और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा भी लगेगा। कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन्स को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो सबसे पहले बात करते हैं, तीन साल में जॉब कार्ड यहाँ पे मिले, परंतु उम्मीद से कम वैकेंसी यहाँ पे राज्य सरकार को के द्वारा निकाली गई, यानी कि देखने को मिली। उसी में इनकी घोषणाओं की अगर बात करें तो अपार घोषणा यहाँ पे कही गई, परंतु अस्सी हज़ार लोगों को यहाँ पे रोजगार मिला, बाकी के हिस्से में सिर्फ यहाँ पे वेटिंग लिस्ट या फिर इंतज़ार अभी देखने को मिला। साथ ही इस राज्य सरकार की बात करें तो इसने अपने तीन साल पूरे कर लिए हैं और बजट में इन्होंने एक लाख अठहत्तर हज़ार भर्तियों की घोषणाएं भी की थी, परंतु उसके अनुरूप जो वादे इन्होंने किए थे तो उनके वादों के अनुसार इन्होंने सीधे पहाड़ चढ़ने जैसा यहाँ पे लग रहा है। अब सरकार के कार्यकाल में दो साल यहाँ पे शेष हैं, इस गति से रोजगार देने में अगले पाँच साल भी यहाँ पे कम रहेंगे। साथ ही पुरानी भर्तियों में नियुक्ति देने की भी यहाँ पे सरकार की मुश्किलें यहाँ पे नज़र आ रही हैं। अटकी हुई भर्तियाँ करीब यहाँ पे अस्सी हज़ार पदों पर नौकरियाँ दी गई थी, जिसमें नई भर्तियों के तहत परीक्षाएँ हुई, नियुक्तियाँ प्रक्रियाधीन भी है और कोरोना काल में और जिम्मेदार विभाग जो हैं उस उन्होंने अपने कई कारण बता के उनको यहाँ पे ज्वाइनिंग नहीं दी, या फिर जिनको यहाँ पे फाइनली यहाँ पे जो लिस्ट निकाली गई तो उसमें वेटिंग लिस्ट में डाल दिया गया। तो काफ़ी प्रकार से यहाँ पे समस्या अभ्यर्थियों के सामने यहाँ पे देखने को मिल रही है। साथ ही यहाँ पे ये भी देखा गया कि दूसरी ओर नई भर्ती की परीक्षाओं के पेपर यहाँ पे लीक हो गए, साथ ही फर्जीवाड़े के मामले में सामने यहाँ पे देखे गए, सरकार विवादों में यहाँ पे रही। साथ ही यही कारण यहाँ पे राज्य सरकार के बेरोजगार ने राजस्थान, दिल्ली, यूपी जाकर भी यहाँ पे कई प्रकार के संघर्ष अभ्यर्थियों के द्वारा किए गए, आंदोलन किए गए। साथ ही यहाँ पे कुछ आप वैकेंसीज देख सकते हैं स्क्रीन पे। कोरोना काल में धीमी हुई रोजगार की रफ्तार आप देख सकते हैं। पेपर में लीक प्रकरण और फर्जीवाड़े का भी यहाँ पे अभ्यर्थियों को झेलना पड़ा। आने वाली भर्तियों की बात करें तो इसमें इकतीस हज़ार भर्ती जो है परीक्षा पूरी यहाँ पे हो चुकी है, नियुक्ति अभी तक इनकी बाकी है। दस हज़ार कंप्यूटर अनुदेशकों की भर्ती यहाँ पे आनी बाकी है। इसी प्रकार से दस हज़ार सेकंड ग्रेड भर्ती है। फर्स्ट ग्रेड की बात करें तो छः हज़ार हो गया, एक हज़ार इसमें विशेष शिक्षक हो गया।
साथ ही चार सौ इकसठ जो है वो प्रयोगशाला सहायक थर्ड ग्रेड हो गया, चार सौ इकसठ पीटीआई ग्रेड थर्ड हो गया, पीटीआई ग्रेड के चार सौ इकसठ पद हो गए। साथ ही 460 जो हैं पुस्तकालय ग्रेड थर्ड के यहाँ पे पद हैं। विवादों में जो भर्तियाँ यहाँ पे रही हैं स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इसमें, तो इसमें रीट भर्ती 2021 शामिल है, आरएस भर्ती 2018-20 में शामिल है, patwari भर्ती 2021 भी शामिल है, एसआई भर्ती 2021 भी शामिल है और कांस्टेबल भर्ती दो हज़ार उन्नीस बीस में शामिल है। साथ ही अगर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, तो इसके अंदर तीन बजट से में जो भर्तियाँ यहाँ पे निकाली गई हैं, तो इसमें 2021 और 22 वाले बजट में जो है वो पचास हज़ार भर्तियाँ आगामी हैं। 2020 और 21 के बजट्स में तिरपन हज़ार इसमें है। साथ ही 19 और 20 के बजट में आप देखें तो पिचहत्तर हज़ार आपको यहाँ पे देखने को भर्तियाँ मिलेगी, जो कि भर्तियों की घोषणा यहाँ पे बजट में की गई है। उसके बाद में कुछ यहाँ पे और भी यहाँ पे भर्तियाँ जो अटकी हुई हैं, जिनकी नियुक्ति यहाँ पे देना बाकी है, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं इसमें तृतीय श्रेणी के दो, दो जो 2018 में निकाली गई थी छब्बीस हज़ार पदों पे ये नियुक्ति दी है, जो कि अटक, इन भर्तियों की अटकी हुई नियुक्तियाँ हैं। एलडीसी 2018 में टोटल 12,000 को नियुक्ति मिली है। सेकंड ग्रेड में 9,000 को मिल गई। व्याख्याता में 5,000 भर्तियाँ यहाँ पे जो निकाली गई थी उसमें नियुक्ति दे दी गई है। चिकित्सा अधिकारी के 2,000 पदों पर नियुक्ति मिली। कांस्टेबल में 5,000 पदों पर नियुक्तियाँ मिली। साथ ही आरएस 2016 और 18 में 2,000 पदों पर यहाँ पे नियुक्तियाँ अभी हाल ही में दे दी हैं। साथ ही तत्कालीन शिक्षा मंत्री के रिश्तेदारों पर विवाद की अगर बात करें तो एक हज़ार इक्यावन पद इसमें शामिल हैं जिसमें भर्ती निकाली गई थी। हाल ही में इसके इंटरव्यूज़ नहीं करवाए गए आयोग के द्वारा। इंटरव्यू में पास करवाने के कारण यहाँ पे घूस कांड भी यहाँ पे काफ़ी देखने को मिले। स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं तत्कालीन शिक्षा मंत्री इसमें चर्चा में रहे ही हैं, आपको पता ही है। नेक्स्ट अगर बात करें स्क्रीन पे बेरोजगारों की जो राहत की घोषणाओं की अगर बात करें तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं यहाँ से, तो इसमें परिवहन शिक्षा सॉरी परिवहन सेवा निःशुल्क यहाँ पे की गई अभ्यर्थियों के द्वारा। उसके बाद में सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं में अभ्यर्थियों को लाने ले जाने के लिए निःशुल्क परिवहन यहाँ पे सेवा राज्य सरकार के द्वारा दी गई थी। नकल अध्यादेश की बात करें तो भर्ती परीक्षाओं में गड़बड़ी कराने वाले के खिलाफ यहाँ पे सरकार ने अध्यादेश लाने की घोषणा भी की है। साथ ही लेकिन इसको लागू अभी तक यहाँ पे राज्य सरकार के द्वारा नहीं किया गया। इसके तहत पेपर लीक नकल करने वाले को सात साल की सज़ा भी इसमें प्रावधान रखे गए हैं। साथ ही परीक्षाओं में अनुचित साधनों के प्रयोग को पाए जाने पर अपराध और गैर जमानत अपराध की श्रेणी में इसको रखा गया है। काफ़ी प्रावधान इसमें किए गए हैं, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे। नेक्स्ट अगर बात करें तो वर्षवार भर्ती कैलेंडर भी यहाँ पे जारी करने की यहाँ पे निर्देश जो है राज्य सरकार के द्वारा विभागों को सीधे दिए जाने हैं। तो इसमें खाली पदों की सूचनाएं एजेंसी को भिजवाएं। साथ ही यहाँ पे हर काम साल अप्रैल के शुरू होगा। तो इसमें आप देख सकते हैं काफ़ी इसमें दे रखा था। बाकी मेन पॉइंट ऑफ व्यू से जो एग्जाम जो ये वीडियोस है तो आप देख सकते हैं इसमें जो राज्य सरकार के द्वारा जो आगामी भर्तियों की जो घोषणा की गई थी या फिर आप देख सकते हैं पिछले तीन सालों से जो भर्तियों की घोषणा की गई थी वो सभी यहाँ पे मैंने इस वीडियोस के माध्यम से देने की कोशिश की। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you, धन्यवाद।